तो दोस्तों, क्या आपको भी ये परेशानी है कि आप अगर अपना मोबाइल से कुछ डाटा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं अपने लैपटॉप में और आप अपना डेटा केबल के थ्रू मोबाइल को लैपटॉप में कनेक्ट करते हो और आपको लैपटॉप में एक ब्लैंक स्क्रीन दिखाई देता है, तो आप सही वीडियो में आए हो। मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप लोग आपका डाटा ट्रांसफ़र का फंक्शनैलिटी एनेबल कर सकते हो अपने वन प्लस के मोबाइल में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, अगर आप आपका मोबाइल को लैपटॉप से अपने डेटा केबल के थ्रू कनेक्ट करेंगे तो आपको ऐसा ब्लैंक स्क्रीन दिखाई देगा लैपटॉप में। ये देखिए, जो I N two zero double one है, ये मेरा आ, मतलब मोबाइल का नाम है। तो इसमें आपको दिस फोल्डर इज़ एम्प्टी बोल के दिखा रहा है। तो आपको क्या करने से ये फोल्डर मतलब आप, आपका मोबाइल का फाइल स्ट्रक्चर आपको इसमें डिस्प्ले होगा, वो मैं आपको इस वीडियो में आगे बताऊंगा। तो ये रहा मेरा मोबाइल का स्क्रीन। तो यहाँ पे आपको क्या करना है मैं इस वीडियो में बताता हूँ आपको। तो आपको पहले क्या करना है, ऊपर से नीचे की तरफ आपको स्क्रॉल करना है। तो ये आपको ये दिख जाएगा, मतलब क्या क्या है। आ, नीचे देखिए, यहाँ पे ये Android system USB connection ये दिख रहा है आपको। तो आपको इसके अंदर जाना पड़ेगा। तो हम इसके ऊपर अभी क्लिक करते हैं तो ये पेज ओपन हो जाएगा। इसमें देखिए नो डाटा ट्रांसफ़र में क्लिक्ड है, इसीलिए आपको डाटा ट्रांसफ़र का ऑप्शन नहीं दिख रहा है और आपका फोल्डर ब्लैंक दिख रहे हैं। तो आपको क्या करना है, फाइल ट्रांसफ़र जो ऊपर की तरफ है उसमें क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके लैपटॉप में आपका मोबाइल का फोल्डर स्ट्रक्चर दिखने लगेगा। चलिए स्क्रीन में जाके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, वहाँ पे क्लिक करते ही मेरे को ये फोल्डर दिखने लगा। अब अंदर चलते हैं। इसमें देखिए आपका सारा फोल्डर स्ट्रक्चर दिख रहा है, जैसे डाउनलोड है, फॉन्ट्स है, फिर मेरा मूवीज़ है, देन काइन मास्टर का वीडियोस है, ये सारा कुछ दिखने लगेगा। तो आपको आपके हिसाब से जहाँ पे जाके जो भी करना है आप कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको भी अगर ये प्रॉब्लम है तो आप इस वीडियो को फॉलो करके अपना प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो और अपना मोबाइल से लैपटॉप में या लैपटॉप से मोबाइल में डाटा ट्रांसफ़र कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.